हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। मेरा नाम जगविंदर है और Azure Active Directory series के इस वीडियो में हम जानते हैं कि Azure Active Directory में users को और Groups को कैसे डिलीट किया जाता है। इसके बाद हम Azure Active Directory में users को Restore करना भी सीखेंगे और साथ साथ ये भी देखेंगे कि Azure Active Directory में Groups को Restore किया भी जा सकता है या नहीं। अगर किया जा सकता है तो वो कौन से ग्रुप हैं और सीखेंगे कैसे उन्हें Restore किया जा सकता है। तो मेरे साथ बने रहिए वीडियो के अंत तक। चलिए इस एक्टिविटी को परफॉर्म करने के लिए चलते हैं Microsoft Azure portal पर। तो दोस्तों देखिए, मैं Microsoft Azure portal पर आ गया और यहाँ पे हमें एक्टिव डायरेक्टरी में से users को डिलीट और Restore करने के लिए सबसे पहले एक्टिव डायरेक्टरी को ओपन करना है। तो उसके लिए मैं यहाँ सर्च पे टाइप करता हूँ Azure Active Directory और सजेशन में आपको दिखाई दे रही है, आप क्लिक कीजिए और यहाँ पे लेफ्ट पेन में आपके पास दो ऑप्शंस हैं, users एंड Groups की। मैं users पे क्लिक करता हूँ। आपके सभी users यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं। जिस यूज़र को आप डिलीट करना चाहते हैं उसे यहाँ से आप सिलेक्ट कीजिए। सिलेक्ट करने के बाद इस यूज़र को डिलीट करने के लिए यहाँ पे डिलीट यूज़र पे क्लिक कीजिए। आपसे कंफर्मेशन मांग रहा है, ओके पे क्लिक कीजिए। तो देखिए यहाँ से हमारा यूज़र जो है वो डिलीट हो गया है। अब ये यूज़र डिलीट होने के बाद देखिए यहाँ पे लेफ्ट पेन में एक और आपके पास ऑप्शन अवेलेबल है, डिलीटेड users, इसे क्लिक करता हूँ। तो जो भी आपका डिलीटेड यूज़र होगा या users होंगे वो एक बार डिलीट होने के बाद यहाँ पे थर्टी डेज तक रहते हैं और थर्टी डेज के बाद वो परमानेंटली एक्टिव डायरेक्टरी में से डिलीट कर दिए जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए लिखा भी हुआ है, users are permanently deleted automatically thirty days after they are deleted. अब यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शंस हैं। अगर तो आप इसको Restore करना चाहते हैं तो आप इसको यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए और सिलेक्ट करते ही आपके पास कुछ ऑप्शंस यहाँ पे ब्लेड में अवेलेबल हो जाएंगी, जैसे कि डिलीट परमानेंटली या Restore यूज़र। तो अगर आप यूज़र को Restore करना चाहते हैं तो यहाँ पे इसको Restore यूज़र को क्लिक कीजिए। अगेन आपसे कंफर्मेशन मांग रहा है, ओके पे क्लिक कीजिए। तो यहाँ से यूज़र गायब हो गया है और वो ऑल users में इसको जाके चेक करते हैं। अगर वो यहाँ डिस्प्ले नहीं हो रहा है तो एक बार यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं तो देखिए यहाँ पे टेस्ट यूज़र फाइव दोबारा से अपीयर हो गया है। तो इस तरीके से हम यूज़र को डिलीट भी कर सकते हैं और अगर हमारा डिलीशन एक्सीडेंटल है, गलती से हो गया है, तो हम उसको with in thirty days restore भी कर सकते हैं। चलिए अब देखते हैं कि हम Groups को कैसे डिलीट और Restore करते हैं। तो उसके लिए मैं यहाँ से अपने डोमेन नेम को क्लिक करता हूँ, किंग जे एस टी। उसके बाद यहाँ से लेफ्ट पेन में से Groups को सिलेक्ट करता हूँ। तो देखिए वो ग्रुप जो हमने लास्ट वीडियो में क्रिएट किया था यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अब मैं यहाँ पे आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बताने वाला हूँ, आप इसको बहुत ही ध्यान से सुनिए और अपने दिमाग में बिठा लीजिए। जब हम Groups क्रिएट करते हैं, जैसे कि यहाँ पे न्यू ग्रुप में, तो हमारे पास दो ऑप्शंस अवेलेबल होती हैं, security group and Microsoft three sixty five group.
तो यहाँ मैं बताना चाहता हूँ कि हम Azure A D में से अगर सिक्योरिटी ग्रुप को डिलीट कर दें तो उसको हम थर्टी डेज में Restore नहीं कर सकते हैं, लेकिन अगर हम Microsoft three sixty five group को डिलीट कर दें तो विद इन थर्टी डेज हम उसको Restore कर सकते हैं। तो बहुत ध्यान से आप इस एक्टिविटी को परफॉर्म करें। और मैं ये आपको खास बात बता दूं कि Groups को कभी भी डिलीट ना करें। अगर आपके लिए वो यूज़फुल ना हो तो आप उसको रीनेम करके और उसमें से users को हटा के या रिमूव करके उसे फिर भी सेव करके रख लीजिए, क्योंकि आपने जो परमिशंस Groups पे दी होती हैं अगर आपने वो डिलीट कर दिया तो वो परमिशंस या एक्सेस कंट्रोल आपको दोबारा से असाइन करना पड़ेगा और एक एडमिनिस्ट्रेटर के लिए ये बहुत ही मुश्किल टास्क हो सकता है। तो इस एक्टिविटी को परफॉर्म करने के लिए मैं यहाँ पे दो नए Groups क्रिएट कर रहा हूँ। पहले एक Microsoft three sixty five group create करता हूँ, इसका नेम दे देते हैं कोई भी नेम, मान लीजिए टेस्ट ग्रुप वन। इसका कोई ओनर सिलेक्ट नहीं करते हैं, जस्ट इसको क्रिएट कर देते हैं क्योंकि हम इसको अभी डिलीट करके देखने वाले हैं। यहाँ पे डिस्प्ले नहीं हो रहा है, चलिए जल्दी से एक और ग्रुप क्रिएट कर देते हैं। इस बार हम कर रहे हैं सिक्योरिटी ग्रुप, तो इसका नाम रख देते हैं टेस्ट सिक्योरिटी ग्रुप टू। तो इसको भी क्रिएट कर लेते हैं जल्दी से। और दोनों Groups को देखने के लिए यहाँ पे रिफ्रेश को क्लिक करते हैं तो एक ग्रुप आ गया है। एक बार दोबारा से रिफ्रेश करते हैं तो देखिए दोनों Groups यहाँ पे हमें डिस्प्ले हो रहे हैं। अब ध्यान दीजिए, हम इन दोनों Groups को डिलीट करते हैं और देखिएगा जब हम इसको डिलीटेड Groups में देखेंगे तो कौन सा ग्रुप आपको वहां पे दिखेगा और किसको आप Restore कर सकते हैं, किसको नहीं कर सकते हैं। एक बार दोबारा देखिए, test group one Microsoft three sixty five type का ग्रुप है, जबकि टेस्ट सिक्योरिटी ग्रुप टू का टाइप सिक्योरिटी ग्रुप है। तो इन दोनों को सिलेक्ट करते हैं यहाँ से और यहाँ से डिलीट पे क्लिक कर देते हैं। आपसे कंफर्मेशन मांग रहा है, ओके पे क्लिक करते हैं, रिफ्रेश करते हैं तो देखिए Groups यहाँ से डिलीट हो गए हैं। और डिलीट होने के बाद ये चले जाते हैं डिलीटेड Groups में। यहाँ लेफ्ट पेन से डिलीटेड ग्रुप को सिलेक्ट करते हैं, यहाँ पे भी रिफ्रेश क्लिक करते हैं तो एक ग्रुप आ गया है टेस्ट ग्रुप वन। एक बार फिर से रिफ्रेश करते हैं तो देखिए आपने ऑब्जर्व किया क्या हुआ, यहाँ पे आप जितनी बार मर्जी रिफ्रेश कर लीजिए यहाँ पे दूसरा ग्रुप आने वाला नहीं है। और उसका कारण क्या है कि वो ग्रुप सिक्योरिटी ग्रुप था, जबकि टेस्ट ग्रुप वन हमारा माइक्रोसॉफ्ट थ्री सिक्सटी फाइव ग्रुप था और ये डिलीट होने के बाद यहाँ पे डिलीटेड Groups में अवेलेबल होता है थर्टी डेज तक। तो आप इस बात को अपने दिमाग में बिठा लीजिए, बहुत ध्यान से सुन लीजिए कि Groups को डिलीट करने से पहले आप बहुत बार सोचिए और अगर उसकी बिल्कुल ज़रूरत ना हो तभी उसको डिलीट कीजिए, या बेटर ऑप्शन क्या होती है कि आप उसमें से users को हटा दीजिए और उसे रीनेम करके छोड़ दीजिए। इसको Restore करके देखते हैं, इसे सिलेक्ट करते हैं और ऊपर ब्लेड से Restore ग्रुप पे क्लिक करते हैं। अगेन कंफर्मेशन आपसे मांगी जा रही है, येस पे क्लिक कीजिए।
और ऑल Groups में जाइए, रिफ्रेश कीजिए तो देखिए आपका टेस्ट ग्रुप वन Restore हो गया। अगर आपको ये कॉन्सेप्ट समझ आया है तो आप कमेंट्स में एक बार ज़रूर लिखिएगा कि माइक्रोसॉफ्ट Azure A D में हम सिक्योरिटी ग्रुप और माइक्रोसॉफ्ट थ्री सिक्सटी फाइव ग्रुप में से कौन से ग्रुप को Restore कर सकते हैं। उम्मीद है आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहेगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक बटन को प्रेस कीजिएगा, इसे लोगों के साथ शेयर कीजिएगा। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching. Videos की नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें।